Hello and welcome friends, welcome to Pharmaveda Gyan. तो AIIMS में जो वैकेंसी रिलीज़ हुई है, Common Recruitment Examination 18 से 20 दिसंबर को रहने वाला है। तो इसमें जो है एक पिटीशन दायर की गई है हाई कोर्ट मध्य प्रदेश इंदौर में, जिसमें कि कहा गया है कि जो एग्ज़ाम मोड होना चाहिए वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में होना चाहिए। तो काफ़ी लोगों को डाउट है कि क्या ये भर्ती में स्टे लग गया है, पोस्टपोन्ड हो गया है। तो ऐसा अभी कोई कंफर्मेशन नहीं है, कोई ऑफिशियल NOTIFICATION नहीं है। तो सारी चीज़ें अभी हम जानेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 14 तारीख को ये जो डिसीज़न दिया गया था इसमें अभी सुनवाई होनी है, जो कि आज आपकी सुनवाई होगी। तो उसका अपडेट भी मैं आपको बहुत जल्द दे दूंगा। तो इसमें कहा जा रहा है कि एग्ज़ाम जो रहेगा वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में होना चाहिए, लेकिन जो NOTIFICATION है उसमें सिर्फ इंग्लिश मोड कहा जा रहा है। जैसे आपका असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर हो गया, जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर हो गया, और काफ़ी ऐसी पोस्टें हैं जिसमें कि इंग्लिश मोड है, सिर्फ एग्जामिनेशन will be जो है इंग्लिश मोड बताया जा रहा है, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। इससे पहले जो वैकेंसियाँ हुई हैं, जैसे कि AIIMS पटना की बात कर लें, और भी जो वैकेंसियाँ हुई हैं उसमें हिंदी और इंग्लिश बाइलिंगुअल जो है एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया गया है। तो इसमें कहा जा रहा है कि एग्ज़ाम जो रहना चाहिए वो आपका हिंदी और इंग्लिश में होना चाहिए। तो ये जो है पिटीशन दायर की गई है, जिसमें कि हाई कोर्ट ने जो है एक दिन का समय दिया गया है, जो कि 15 तारीख को अब इसमें आज के दिन इसमें सुनवाई होने जा रही है। तो अभी देखिए किसी भी प्रकार का स्टे नहीं लगा है, पोस्टपोन नहीं हुआ है। अभी जिस तरीके से एग्जामिनेशन रहेगा 18 से 20 तारीख को ही रहेगा, लेकिन जो आ, तो आज इसकी जो है हेयरिंग हो जाएगी। जो भी डिसीजन होगा वो हम आपको अपडेट प्रोवाइड करा देंगे। चैनल में नए हैं, चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, अपनी प्रिपरेशन करते रहें 18 तारीख को और 20 तारीख के हिसाब से, क्योंकि अभी कोई भी फाइनल कंफर्मेशन नहीं आया है। जैसे ही ऑफिशियल अपडेट आएगा वो मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तो 15 तारीख को आपकी जो है सुनवाई इसमें होने जा रही है, ठीक है, मतलब आज ही के दिन इसकी सुनवाई कराई जाएगी। तो आप लोग चैनल के साथ बने रहिए और अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि ये एग्जामिनेशन जो है हिंदी इंग्लिश में होना चाहिए या फिर सिर्फ इंग्लिश MEDIUM में ही होना चाहिए, क्योंकि काफ़ी पोस्टों में क्या था कि सिर्फ डोमेन जो आपका रहेगा वो इंग्लिश में ही होगा, हिंदी में उसका कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है। NOTIFICATION में भी ऐसा नहीं बताया, सिर्फ आपका जब एडमिट कार्ड रिलीज़ हो गया उसमें ही लोगों को पता चल पाया कि आपका एग्ज़ाम जो रहेगा वो इंग्लिश मोड में ही होगा। तो ऐसा कंफर्मेशन आपका रहेगा। तो आप लोग बने रहिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आप किस तरीके से इस एग्जामिनेशन को ले रहे हैं और अपनी तैयारी करते रहें। पैनिक क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है। ऑफिशियल अपडेट जब तक नहीं आता तब तक आप लोग अपने को 18 से 20 तारीख के लिए प्रिपेयर करके रखें। हमसे जुड़े रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।